आज हम पोहा से बनाएंगे बहुत ही लाजवाब सा नाश्ता। एक चम्मच तेल में इतना टेस्टी नाश्ता जिसे आप हमेशा बनाना पसंद करेंगे और हमेशा खाना पसंद करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। कम तेल में बना ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटा सा लगता है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये लाजवाब सा पोहा का नाश्ता।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
पोहा का टेस्टी टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए हमने एक कटोरी पोहा लिया है। आपको जितना कम या ज़्यादा नाश्ता बनाना हो उतना ज़्यादा पोहा ले सकते हैं। इसे एक बड़े मिक्सिंग बाउल में डालेंगे और साफ पानी से धुल लेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी गंदगी होती है। पोहा धुलने के बाद इसे मिक्सी के जार में डालना है और दही डालकर इसे पीस लेना है। अभी हम पानी का यूज नहीं करेंगे क्योंकि ये बैटर हमें एकदम गाढ़ा तैयार करना है। तो पानी और दही जब डालेंगे तो ये काफ़ी पतला हो जाएगा। तो भी हमने दही डालकर इसे पीस लिया है। दो तीन गाजर को मिक्सी के जार पे डालकर पीस लिया है। इसे कलर और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप चाहें तो गाजर को एकदम बारीक कट करके डाल सकते हैं या इस तरीके से पीस कर डाल सकते हैं। एक बड़ी सी प्याज को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डालना है। टमाटर को भी छोटे टुकड़ों में कट करके डालना है। एक शिमला मिर्च को एकदम बारीक कट करके लिया है। आप अपनी मनपसंद कोई भी वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हरी मिर्च अगर तीखा पसंद है तो, नहीं पसंद है तो ना डालें। आधी कटोरी के करीब सूजी डालेंगे, नमक डालेंगे स्वादानुसार, थोड़े से चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करें। सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिला लें, फिर जब पानी की ज़रूरत हमें लगे तब थोड़ा थोड़ा सा डालकर इसका गाढ़ा सा बैटर तैयार करें। पहले ही पानी ना डाल दें, नहीं तो ये बैटर हो जाएगा पतला और फिर अप्पे ना अच्छे से बनाते नहीं बनेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना है, बैटर को गाढ़ा तैयार करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं बैटर बिल्कुल इस तरीके से गाढ़ा होना चाहिए, बिल्कुल भी पतला नहीं। तो अभी हम इसमें तड़का लगा लेते हैं। पैन में हमने तेल गरम किया है, इसमें हम राई का तड़का लगाएंगे। ये जैसे ही चटकने लगे गैस को करेंगे बंद और इसमें कढ़ी पत्ता डालेंगे। कढ़ी पत्ता डालने के बाद इसे फटाफट से डालना है बैटर में और अच्छे से मिक्स कर लेना है। यूँ तो ये तड़का के बिना भी आप बना सकते हैं, पर जो टेस्ट तड़का लगाने के बाद मिलता है वो ऐसे नहीं मिलेगा। तो कड़ी पत्ता का तड़का लगाएंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो ये बैटर तैयार है अप्पे बनाने के लिए। अप्पे पैन को हमने गरम कर लिया है, इसमें थोड़ा सा घी या तेल लगाकर इसे चिकना कर लेंगे। अब हम डालेंगे बैटर को। बैटर थोड़ी ज़्यादा मात्रा में डालें, अगर अप्पे बड़े-बड़े से बनाना है, अप्पे छोटे-छोटे से बनाने हैं तो बैटर थोड़ा-थोड़ा सा डालें। तो मैं तो इसे भर भर के डाल रही हूँ ताकि अप्पे बड़े-बड़े से फूले फूले से सॉफ्ट सॉफ्ट से स्पॉन्ज से बने।
गैस के फ्लेम को एकदम लो रखना है। लो फ्लेम पर ही इसे हमें पकाना है ताकि एकदम सोंधे सोंधे से ज़्यादा टेस्टी से बने और अच्छे से सुनहरे हो जाए। तो इसे एक तरफ हम पलट देते हैं। दो मिनट में ये एक साइड अच्छे से सुनहरे हो जाते हैं। दो मिनट बाद इसे पलट दें। इसे सेकने में बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें क्योंकि दो मिनट ही तो लगता है एक साइड पकने में, तो आराम से पकने दें। अगर इसे आप हाई फ्लेम पर पकाने की सोचेंगे तो ये नीचे जलने लगेंगे और अच्छा सा सुनहरा भी नहीं होगा, टेस्ट भी गड़बड़ हो जाएगा। तो इसे सेकने में बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, अलट पलट कर बढ़िया सा सुनहरा होने तक सेक लें। आप देख सकते हैं ये कितने फूले फूले से हो गए हैं और ये बहुत ही टेस्टी से बने हैं। अच्छा सा कलर आया है, एकदम स्पॉन्जी सा है और फूले फूले से ये अप्पे खाने में मज़ेदार लगते हैं। पोहा से बना हुआ ये अप्पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और आपके पास अगर पोहा रखा हुआ है और कुछ समझ नहीं आ रहा है कि मैं इसका क्या बनाऊं, तो फटाफट से ये अप्पे बना ही डालिए। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद भी आएगा। इसे आप अपनी मनपसंद खट्टी तीखी चटपटी चटनी के साथ खाएं या फिर अपने मनपसंद केचप के साथ खाएं, बहुत ही लाजवाब बने हुए हैं। मैं इसे आपको तोड़ के दिखा देती हूँ और आपके मुंह में थोड़ा सा पानी भी ला देती हूँ। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट, कितना ज़्यादा स्पॉन्जी सा बना हुआ है। तो आप इसे ज़रूर बनाइए, खाइए और फटाफट से कमेंट करके बताइए कि आपको ये पोहा से बना हुआ अप्पे कितना ज़्यादा पसंद आया। दोस्तों, आपको ये लाजवाब सी पोहा से बनी हुई अप्पे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।